हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो दोस्तों, आज आपके साथ हर दिन काम आने वाली बहुत ही बेहतरीन किचन टिप्स शेयर करूंगी। टिप्स वन, सॉफ्ट इडली बनाने है तो इसके घोल में थोड़ा सा चावल को पीस कर डाल दे, इससे इडली सॉफ्ट बनेगा। टिप्स टू, सादा पराठा को कुरकुरा बनाना है तो आटा गूंथते समय उसमें एक उबला आलू मैश करके डालें, इससे पराठा क्रिस्पी बनेगा और साथ में टेस्टी भी लगेगा। टिप्स थ्री, आलू चिप्स बनाने वाले हैं तो आलू को काटने के बाद आधे घंटे के लिए ठंडा पानी में रख दें और जब आलू चिप्स को फ्राई करेंगे तो आलू का चिप्स कुरकुरा बनकर तैयार होगा। टिप्स फोर, अगर आप भिंडी की सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाल दें या फिर आधे से एक चम्मच शहद मिला दे। ऐसा करने से भिंडी की सब्ज़ी चिपचिपा नहीं बनेगा, जिससे भिंडी की सब्ज़ी देखने में भी अच्छा लगेगा। टिप्स फाइव, हरा मटर को अधिक दिनों तक फ्रेश रखना है तो मटर को छीलकर जिप लॉक बैग में डालकर फ्रीज़र में डाल दे। ऐसा करने से हरा मटर अधिक समय तक फ्रेश रहेगा। टिप्स सिक्स, पकौड़ा को कुरकुरा बनाने के लिए बेसन के घोल में चुटकी भर अरारोट और एक से दो चम्मच गर्म तेल डाल दे और मिक्स कर ले, फिर पकौड़ा बनाए। पकौड़ा क्रिस्पी बनेगा और साथ में टेस्टी भी लगेगा। टिप्स सेवन, यदि आप खीर के लिए बादाम भिगोना भूल गए हैं तो एक ग्लास गर्म पानी में बादाम को आधे घंटे तक भिगो कर रख दे। ऐसा करने से बादाम का छिलका आसानी से निकल जाएगा। टिप्स नंबर एट, सूखी सब्जियों का स्वाद बढ़ाना है तो उसमें दरदरा पिसा हुआ मूंगफली पाउडर डाल दे, इससे सूखी सब्जियों का स्वाद बढ़ जाएगा। टिप्स नंबर नाइन, जब हम मक्के की रोटी बनाते हैं तो बेलते समय मक्के की रोटी फट जाती है, तो ऐसे में आप चावल के मार से मक्के के आटा को अच्छे से गूँथे। इस तरह से मक्के की रोटी फटेगा भी नहीं और खाने में भी अच्छा लगेगा।
टिप्स टेन, रोटी के बर्तन में अगर आप एक से दो छोटा टुकड़ा अदरक डाल देंगे तो रोटी अधिक समय तक नरम और ताज़ा बना रहेगा। टिप्स नंबर एलेवन, गुलाब जामुन बनाते समय मावा में मैदा के बजाय गेहूं का आटा मिलाकर गूंथ सकते हैं। स्वाद में फ़र्क नहीं आएगा, गुलाब जामुन खाने में टेस्टी भी लगेगा। टिप्स नंबर ट्वेल्व, लौकी का कोफ्ता बनाने के लिए लौकी को कद्दूकस करने के बाद जो पानी निकले उसे फेंके नहीं, बल्कि उस पानी से आटा गूँथ ले। इससे रोटी या पराठा टेस्टी के साथ हेल्दी भी लगेगा। तो अच्छा टिप्स है। टिप्स थर्टीन, केक को स्पॉन्जी बनाना है तो बैटर में एक से दो चम्मच ब्रेड का चूड़ा मिलाएं। इससे केक स्पॉन्जी बनेगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा। टिप्स नंबर फोर्टीन, हरी सब्जी को पकाते समय इसमें चुटकी भर चीनी डाल दें। ऐसा करने से सब्जी पकने के बाद भी सब्जी का हरा रंग बना रहेगा। टिप्स नंबर फिफ्टीन, बूंदी के रायते को टेस्टी बनाना है तो जीरा, हींग और लाल मिर्च का तड़का लगाएं। इससे बूंदी का रायता का टेस्ट दोगुना बढ़ जाएगा। टिप्स नंबर सिक्सटीन, पकौड़ा या पूरी जब हम तलते हैं तो तेल में चुटकी भर नमक डाल दें। इससे पकौड़ा या पूरी बनाने पर कम तेल सोखेगा और यह हमारे स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, यह सारी टिप्स बेहद ही उपयोगी है। इन टिप्स का उपयोग करने से आपका काम आसान हो जाएगा, समय और पैसा की भी बचत होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और कमेंट ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर ले ताकि मेरी सभी वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। Thank you. जय माता दी।